नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपके अपने चैनल ak all rounder में। दोस्तों, झारखंड से बहुत बड़ी अपडेट निकल कर आ रही है। Jharkhand Lab Assistant की नई वैकेंसी आई है। झारखंड प्रयोगशाला सहायक प्रतियोगिता परीक्षा 2022 की नई भर्ती आई है। आप देख सकते हैं विज्ञापन संख्या तेरह 2022 आई है। चलिए देख लेते हैं आखिर क्या कुछ है बड़ी अपडेट, ताज़ा अपडेट। फ्रेंड्स, स्टार्ट करने से पहले अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं, चैनल को सब्सक्राइब कर लेंगे, बेल आइकन को प्रेस कर लेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। आप इस वीडियो के एंड तक बने रहेंगे और ध्यान से एक एक पॉइंट को समझने का प्रयास करेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। चलिए फर्स्ट बात करते हैं एग्जाम फी की, यानी कि परीक्षा शुल्क की। आपको बता दें कि एग्जाम फी मात्र सौ रुपये रखा गया है और परीक्षा शुल्क में छूट भी दिया गया है। झारखंड राज्य के अनुसूचित जनजाति, अनुसूचित जाति के अभ्यर्थियों के लिए परीक्षा शुल्क पचास रुपये है। चलिए नेक्स्ट बात करते हैं वैकेंसी डिटेल्स की। आपको बता दें कि प्रयोगशाला सहायक भौतिक शास्त्र की जो टोटल वैकेंसी होगी वह 230 होगी। चलिए नेक्स्ट बात करते हैं। और वही नेक्स्ट प्रयोगशाला सहायक यानी कि रसायन शास्त्र की जो कुल पद होगी, टोटल वैकेंसी होगी वह 230 होगी। और प्रयोगशाला सहायक जीव विज्ञान का जो टोटल पोस्ट होगा वह 230 होगा। चलिए नेक्स्ट बात करते हैं कंडिका थ्री में वर्णित पदों का वेतनमान एवं न्यूनतम शैक्षणिक योग्यता के बारे में। आपको बता दें कि एक तरफ दिया हुआ है पद नाम एवं वर्गीकरण, एक तरफ वेतनमान और एक तरफ दिया हुआ है न्यूनतम शैक्षणिक योग्यता। आपको बता दें कि प्रयोगशाला सहायक भौतिक शास्त्र और प्रयोगशाला सहायक रसायन शास्त्र का वेतनमान जो रखा गया है वह पे मैट्रिक्स लेवल सिक्स रखा गया है, पैंतीस हजार चार सौ से लेकर एक लाख बारह हजार चार सौ रखा गया है। चलिए नेक्स्ट बात करते हैं न्यूनतम शैक्षणिक योग्यता की। आपको बता दें कि राज्य सरकार या केंद्र सरकार या विश्वविद्यालय अनुदान आयोग द्वारा मान्यता प्राप्त विश्वविद्यालय या महाविद्यालय से भौतिक शास्त्र, रसायन शास्त्र एवं जीव विज्ञान में से किन्हीं दो विषयों में 50% अंकों के साथ स्नातक की डिग्री अनिवार्य होगी। वहीं आपको बता दें कि अनुसूचित जाति या अनुसूचित जनजाति एवं सभी कोटि के निःशक्त आरक्षित अभ्यर्थी हेतु न्यूनतम 45% अंकों के साथ स्नातक डिग्री अनिवार्य होगी। और यह जो पोस्ट होगा वह प्रयोगशाला सहायक जीव विज्ञान का भी है। चलिए नेक्स्ट बात करते हैं न्यूनतम शैक्षणिक योग्यता की। आपको बता दें कि न्यूनतम शैक्षणिक योग्यता जो रखा गया है उपयुक्त कंडिका के स्तंभ चार में अंकित किन्हीं दो विषयों में अलग-अलग 50 या 45% अंक प्राप्त करना अनिवार्य होगा, जिसका स्नातक स्तर पर प्रतिष्ठा यानी कि ऑनर्स अथवा सब्सिडरी के रूप में स्नातक के तीनों वर्षों में अथवा कम से कम दो वर्षों में अध्ययन किया गया हो। नेक्स्ट बात करते हैं प्रयोगशाला सहायक यानी कि जीव विज्ञान अंतर्गत प्राणी शास्त्र एवं वनस्पति शास्त्र दोनों विषयों में से किसी एक विषय में स्नातक स्तर पर प्रतिष्ठा एवं सब्सिडरी के रूप में स्नातक के तीनों वर्षों में अथवा कम से कम दो वर्षों में अध्ययन किया गया हो तथा उसमें अलग अलग 50 या 45 प्रतिशत अंकों के साथ स्नातक की परीक्षा में उत्तीर्णता हो को ही यहाँ जीव विज्ञान में स्नातक माना जाएगा। और वहीं आपको बता दें कि अभ्यर्थियों को आयोग में आवेदन प्राप्त होने की अंतिम तिथि तक निर्धारित शैक्षणिक योग्यता में उत्तीर्ण होना अनिवार्य होगा। अर्थात शैक्षणिक योग्यता के निर्धारण के लिए ऑनलाइन आवेदन देने की अंतिम तिथि को आधार तिथि यानी कि रेफरेंस डेट माना जाएगा। यदि कोई अभ्यर्थी इस तिथि तक निर्धारित शैक्षणिक योग्यता नहीं धारित करते हैं तो ये आवेदन भरने के लिए अयोग्य समझे जाएंगे। और वहीं आपको बता दें कि उपयुक्त अनिवार्य शैक्षणिक योग्यता के अतिरिक्त अभ्यर्थियों को मैट्रिक यानी कि दसवीं कक्षा एवं इंटरमीडिएट यानी कि टेन प्लस टू कक्षा झारखंड राज्य में अवस्थित मान्यता प्राप्त शैक्षणिक संस्थान से उत्तीर्ण होना अनिवार्य होगा तथा अभ्यर्थी को स्थानीय रीति रिवाज, भाषा एवं परिवेश का ज्ञान होना अनिवार्य होगा। परंतु यह है कि झारखंड राज्य की आरक्षण नीति से आच्छादित अभ्यर्थियों के मामले में झारखंड राज्य में अवस्थित मान्यता प्राप्त शैक्षणिक संस्थान से मैट्रिक यानी कि दसवीं कक्षा एवं इंटरमीडिएट यानी कि टेन प्लस टू कक्षा उत्तीर्ण होने संबंधी प्रावधान जो है वह शिथिल रहेगा। चलिए नेक्स्ट बात करते हैं। और वहीं नेक्स्ट आप देख सकते हैं कि खेल कूद कोटा के अंतर्गत आरक्षण का दावा किया गया है। चलिए नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट बात करते हैं एज लिमिट के बारे में यानी कि आयु सीमा के बारे में। आपको बता दें कि प्रयोगशाला सहायक भौतिक शास्त्र, रसायन शास्त्र और जीव विज्ञान में न्यूनतम उम्र सीमा की जो गणना तिथि है वह एक जनवरी 2022 है और अधिकतम उम्र सीमा की जो गणना तिथि है वह भी एक जनवरी 2022 है। और वहीं आपको बता दें कि न्यूनतम उम्र सीमा जो रखा गया है वह इक्कीस वर्ष रखा गया है और अधिकतम उम्र सीमा जो रखा गया है कार्मिक प्रशासनिक सुधार तथा राजभाषा विभाग के संकल्प संख्या 609 दिनांक 25 जनवरी 2016 द्वारा यथा निर्धारित है। अनारक्षित या आर्थिक रूप से कमजोर वर्ग के लिए 35 वर्ष, अत्यंत पिछड़ा वर्ग यानी कि अनुसूची वन एवं पिछड़ा वर्ग अनुसूची टू पुरुष के लिए जो रखा गया है वह सैंतीस वर्ष अधिकतम उम्र रखा गया है। नेक्स्ट बात करते हैं महिला के लिए अनारक्षित आर्थिक रूप से कमजोर वर्ग, अत्यंत पिछड़ा वर्ग यानी कि अनुसूची वन एवं पिछड़ा वर्ग अनुसूची टू के लिए अधिकतम उम्र सीमा अड़तीस वर्ष और अनुसूचित जनजाति, अनुसूचित जाति पुरुष एवं महिला के लिए अधिकतम उम्र सीमा रखा गया है चालीस वर्ष। और वहीं आपको बता दें कि सभी कोटि के निःशक्त अभ्यर्थियों को अधिकतम आयु सीमा में दस वर्षों के अतिरिक्त छूट दी जाएगी। चलिए आप देख लेंगे, इसका पीडीएफ आपको टेलीग्राम चैनल पर प्रोवाइड कर दिया जाएगा। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में नीचे लिंक दिया हुआ है टेलीग्राम चैनल का, आप लिंक पे क्लिक करके टेलीग्राम चैनल से वह जुड़ जाएंगे। चलिए नेक्स्ट बात करते हैं एग्जाम पैटर्न्स के यानी कि परीक्षा के स्वरूप के बारे में। आपको बता दें कि आयोग के द्वारा कंप्यूटर आधारित परीक्षा ली जाएगी, यानी कि सीबीटी मोड में एग्जाम होगा, कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट होगा। और परीक्षा यदि विभिन्न समूहों में लिया जाता है तो अभ्यर्थियों के प्राप्तांक का नॉर्मलाइजेशन किया जाएगा। आपको बता दें कि नॉर्मलाइजेशन का सूत्र अलग से आयोग के वेबसाइट पर प्रकाशित है। अभ्यर्थियों की मेधा सूची उनके प्राप्तांक के नॉर्मलाइज अंक के आधार पर तैयार किया जाएगा तथा परीक्षा फल प्रकाशन के पश्चात उन्हें नॉर्मलाइज अंक ही दिया जाएगा। चलिए नेक्स्ट बात करते हैं परीक्षा के स्वरूप एवं पाठ्यक्रम के बारे में कि परीक्षा का स्वरूप एवं पाठ्यक्रम कैसा होगा। आपको बता दें कि परीक्षा एक चरण यानी कि मुख्य परीक्षा में ली जाएगी। परीक्षा के सभी प्रश्न वस्तुनिष्ठ एवं बहुविकल्पीय उत्तर युक्त होंगे। सभी विषयों के प्रश्न हिंदी एवं अंग्रेजी भाषा में होंगे। चलिए बात करते हैं मुख्य परीक्षा के बारे में। आपको बता दें कि मुख्य परीक्षा के लिए दो पत्र होंगे। यह परीक्षा दो पालियों में ली जाएगी। प्रत्येक पत्र की परीक्षा की अवधि तीन घंटे की होगी। पेपर वन की अगर बात करें यानी कि प्रश्न पत्र वन की अगर बात करें तो सामान्य ज्ञान एवं हिंदी भाषा की परीक्षा होगी, सौ अंक की होगी। नेक्स्ट बात करते हैं प्रश्न पत्र टू यानी कि पेपर टू के बारे में। बता दें कि जिस विषय में नियुक्ति होनी है उस विषय की परीक्षा होगी और यह तीन सौ अंकों की होगी। चलिए नेक्स्ट बात करते हैं। आपको बता दें कि पेपर वन में कुल सौ प्रश्न होंगे। पचास प्रश्न जो होगा, पचास क्वेश्चन होगा वह सामान्य ज्ञान से होगा और पचास प्रश्न जो होगा वह हिंदी भाषा से होगा, हिंदी लैंग्वेज होगा। प्रत्येक प्रश्न के सही उत्तर के लिए एक अंक दिए जाएंगे। प्रश्न पत्र दो में कुल 150 प्रश्न होंगे और प्रत्येक प्रश्न के सही उत्तर के लिए दो अंक दिए जाएंगे। चलिए नेक्स्ट बात करते हैं। आपको बता दें कि पेपर वन क्वालिफाइंग नेचर का होगा, अर्थात इसमें मात्र न्यूनतम बीस प्रतिशत अंक प्राप्त करना अनिवार्य होगा। परंतु जिन अभ्यर्थियों द्वारा तैंतीस प्रतिशत अंक प्राप्त नहीं किया जाता है उनके प्रश्न पत्र यानी कि पेपर टू की उत्तर पुस्तिकाओं का मूल्यांकन नहीं किया जाएगा। आपको बता दें कि पेपर वन में स्नातक स्तर के प्रश्न पूछे जाएंगे और पेपर वन एवं पेपर टू में गलत उत्तर के लिए अंकों की कटौती नहीं की जाएगी। और वही नेक्स्ट आपको बता दें कि प्रश्न पत्र टू यानी कि क्वेश्चन पेपर टू के अंतर्गत न्यूनतम अंक पचास प्रतिशत लाना अनिवार्य होगा। अनुसूचित जाति या अनुसूचित जनजाति के उम्मीदवार को पैंतालीस प्रतिशत अंक लाना अनिवार्य होगा। और वहीं आपको बता दें कि अनिवार्य अंक अथवा इससे अधिक अंक प्राप्त करने वाले अभ्यर्थियों की एक मेधा सूची तैयार की जाएगी और यह मेधा सूची प्रयोगशाला सहायक पद पर नियुक्ति का आधार होगी। प्रश्न पत्र टू में भी स्नातक स्तर के प्रश्न पूछे जाएंगे। आपको बता दें कि भौतिकी विषय के प्रयोगशाला सहायक के लिए प्रश्न पत्र टू में 150 प्रश्न भौतिकी विषय से होंगे और रसायन शास्त्र विषय के प्रयोगशाला सहायक के लिए प्रश्न पत्र टू में 150 प्रश्न रसायन शास्त्र विषय से होंगे। जीव विज्ञान विषय के प्रयोगशाला सहायक के लिए प्रश्न पत्र टू में पचहत्तर प्रश्न जो होंगे वह वनस्पति शास्त्र तथा पचहत्तर प्रश्न जंतु शास्त्र विषय से होंगे। चलिए नेक्स्ट बात करते हैं मुख्य परीक्षा के पाठ्यक्रम के बारे में। आप देख सकते हैं पेपर वन सामान्य ज्ञान एवं हिंदी भाषा की जो परीक्षा होगी, हिंदी भाषा ज्ञान में हिंदी अनुच्छेद पर आधारित 25 प्रश्न पूछे जाएंगे और हिंदी व्याकरण पर आधारित 25 प्रश्न पूछे जाएंगे। आपको बता दें कि इस भाग में हिंदी अपठित अनुच्छेद यानी कि अनसीन पैसेज तथा हिंदी व्याकरण पर आधारित प्रश्न रहेंगे। सामान्य ज्ञान पर आधारित प्रश्न की अगर बात करें तो 50 प्रश्न होगा। आप देख सकते हैं समान अध्ययन के बारे में सारे टॉपिक दिए गए हैं, समान विज्ञान के सारे टॉपिक दिए गए हैं, मानसिक क्षमता जांच के बारे में दिया गया है कि कौन कौन से टॉपिक, कौन कौन से चैप्टर्स आपको पढ़ने हैं, झारखंड राज्य से संबंधित ज्ञान में आपको क्या पढ़ना है, कंप्यूटर का मूलभूत ज्ञान में आपको क्या पढ़ना है। और वहीं पेपर टू की अगर बात करें, संबंधित विषय की जो परीक्षा होगी वह पाठ्यक्रम यथा परिशिष्ट इलेवन में संकलन है। आपको बता दें कि मुख्य परीक्षा के आधार पर मेधा सूची का निर्माण होगा। आयोग द्वारा आयोजित मुख्य परीक्षा के उपरांत विवरणिका की कंडिका सत्रह के अधीन पेपर टू के विषय के प्राप्तांक के आधार पर कॉमन मेरिट लिस्ट तैयार किया जाएगा, जिसके आधार पर कोटिवार रिक्त पदों की संख्या के अनुसार अभ्यर्थियों का चयन किया जाएगा। तो फ्रेंड्स, आप इस वीडियो को अपने दोस्तों तक, अपने भाई बंधु तक अवश्य शेयर करके उन्हें भी इन्फॉर्म कर देंगे कि झारखंड में Jharkhand Lab Assistant की बम्पर वैकेंसी आई है। तो चलिए अभी के लिए बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।